Hello everyone, RutuRaJ 97 channel में आपका स्वागत है दोस्तों। और आज के व्लॉग में हम दोस्तों रिव्यू करेंगे Eicher Terra 16 HDR ये Truck का। तो दोस्तों इसके पहले मैंने बहुत सारे व्लॉग्स टाटा के 1613 के ऊपर डाले हैं जो आप मेरे चैनल पर देख सकते हैं। और दोस्तों रिसेंटली हमने eicher का Pro 2049 इस मॉडल पे भी व्लॉग किया है, तो वो भी आप मेरे डिस्क्रिप्शन में देख सकते हैं, उसकी लिंक मैं दे दूंगा। और इस Truck का दोस्तों बहुत इस्तेमाल होता है, जैसे कि सैंड ट्रांसपोर्टेशन के लिए, मतलब रेती की वाहतूक के लिए यूज़ होता है। मेटल भी आप ट्रांसपोर्ट कर सकते हैं, कोल के लिए भी होता है, आयरन ओर के लिए भी होता है, लैंड फिलिंग में भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं और माइनिंग में भी ज़्यादातर ये Truck देखे जाते हैं टाटा 1613 के साथ भी। तो आप फ्रंट प्रोफाइल देख सकते हैं दोस्तों गाड़ी की किस प्रकार है। यहाँ पर आपको एक ग्रैब हैंडल मिलता है, दो वाइपर्स मिलेंगे इस तरह से। और देखिए ग्रैब हैंडल आप पकड़ सकते हैं जब आप गाड़ी क्लीनिंग के लिए वगैरह ऊपर चढ़े बम्पर पर तब। और ये देख सकते हैं यहाँ पर नेटवर्क वगैरह है, ये पूरा फाइबर है दोस्तों। ये अगर आप ब्लैक कलर में देखो तो पूरा फाइबर मिलता है आपको, देखिए। तो यहाँ पर देखिए Terra 16 HDR की बैजिंग मिलेगी। टी दोस्तों यहाँ पर नहीं है, फिर भी होता है गाड़ी में, क्रोम में आप देख सकते हैं। और रेडियम लगा है गाड़ी पर वाइट में। और दोस्तों यहाँ पर सेंटर में आपको eicher की लोगो मिलेगी क्रोम में, आप देख सकते हैं किस प्रकार है। तो ये भी बहुत चमकती है। और eicher ब्रांडिंग भी है, आप देख सकते हैं, ये भी क्रोम में है दोस्तों। और ये पूरा पार्ट आपको फाइबर में मिल जाता है, नेट वगैरह है इसको आप देख सकते हैं। और ये देखिए दोस्तों यहाँ से आप टो वगैरह कर सकते हैं, अगर कोई गाड़ी वगैरह फंसी है कहीं पर तो आप इसकी मदद से टो कर सकते हैं। ये बहुत ही मजबूत है दोस्तों। और ये स्पेशली उन्होंने करके लिया है, मतलब गाड़ी में जो बम्पर आता है दोस्तों वो निकाल कर उन्होंने स्पेशली ये, ये करके लिया है, मतलब बम्पर अलग से करके लिया है। तो बहुत ही स्ट्रॉन्ग बम्पर बना है दोस्तों, तो ये भी सही है दोस्तों। गाड़ी में आता है वो पहले से उतना स्ट्रॉन्ग नहीं होता, तो अच्छा लगा। यहाँ पर गुड्स कैरियर वगैरह लिखा होता है, क्योंकि ये गाड़ी ट्रांसपोर्टेशन के लिए यूज़ होती है जैसे कि आपको पता है। और हेडलाइट्स वगैरह देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपको ड्यूअल लाइट्स मिलेंगे इस तरह से, तो हाई बीम और लो बीम के लिए भी ऑप्शन है। और हेलोजन की लाइट्स मिलेंगे आपको जो येलो कलर में एमिट होती है। और पार्किंग लाइट भी आप देख सकते हैं, छोटी वाली जो लाइट है वो। और आपको टर्न लाइट इंडिकेटर्स भी दोस्तों अटैच ही मिलेंगे इस फाइबर में साइड में, तो वो भी हम देखेंगे। तो देखिए इस तरह से आपको टर्न लाइट इंडिकेटर्स मिलेंगे दोस्तों, देखिए इस तरह से। तो इस गाड़ी में दोस्तों four by two axle configuration है। और बात करें फ्रंट एक्सेल की, तो यहाँ पर आपको heavy duty forge I beam reweld elliptic type मिलता है। और रियर एक्सेल दोस्तों आपको heavy duty fully floating type का मिल जाता है। तो यहाँ पर भी आप देख सकते हैं Terra 16 HDR की आपको क्रोम में बैजिंग मिलेगी डोर पर, और स्टिकर वर्क भी है। और यहाँ पर दोस्तों आप पैर रख के गाड़ी में चढ़ सकते हैं, कैबिन में आप देख सकते हैं। तो दो जगह पर आपको प्रोविजन दिया गया है दोस्तों, तो ये भी सही है, आप कंफर्टेबली गाड़ी के अंदर चढ़ सकते हैं। तो ये दोस्तों फाइबर का बना होता है, ये कोई मेटल वगैरह नहीं है। और इसको बाद में गाड़ी के कलर से ही पेंट किया जाता है। तो गाड़ी फिलहाल येलो है इसलिए येलो कलर में पेंट किया है। और ये भी दोस्तों फाइबर का बना होता है इस तरह से, तो ये भी पूरा फाइबर है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पर रेडियम लगा है और यहाँ पर Terra 16 HDR की क्रोम में बैजिंग मिलेगी जैसे मैंने बोला आपको। और यहाँ पर एक स्टिकर भी देखने को मिलता है आपको।
और डोर हैंडल देखिए आप ब्लैक कलर में है और लॉकिंग के लिए भी यहाँ पर प्रोविजन है, तो गाड़ी आप लॉक भी कर सकते हैं। बात करें गाड़ी के इंजन की तो यहाँ पर आपको फाइव लीटर का इंजन मिलता है, डीजल इंजन, मतलब four thousand nine hundred forty eight C C का सिक्स सिलेंडर डीजल इंजन मिलता है दोस्तों। और इस गाड़ी की माइलेज की बात करें तो आपको अनलोडेड पोजीशन में ये गाड़ी five to six kilometre per litre mileage देगी दोस्तों। और लोडेड कंडीशन में गाड़ी फोर से फाइव किलोमीटर तक माइलेज दे देती है। डिपेंड करता है कि गाड़ी में कितना वेट है दोस्तों, उसके ऊपर गाड़ी की माइलेज जो है वो आपको पता चलेगी। तो देखिए यहाँ पर गैप बहुत है दोस्तों। अगर आप कैबिन और लिफ्ट के सेंटर में देखो तो यहाँ पर बहुत सारा गैप रहता है। और जैसे अगर आप टाटा की गाड़ियाँ वगैरह कंपेयर करो तो उतना गैप नहीं मिलता। बात करें यहाँ पर डीजल टैंक की तो आप देख सकते हैं टू ट्वेंटी लीटर्स के आपको डीजल टैंक मिलते हैं यहाँ पर, तो बहुत अच्छे है दोस्तों, क्योंकि टाटा के वन सिक्स वन थ्री में वगैरह दोस्तों वन फिफ्टी लीटर्स की होती है, तो वहाँ पर वन फिफ्टी और ये टू ट्वेंटी, तो आप अनुमान लगा सकते हैं कि कितना ज़्यादा लीटर इसमें डीजल स्टोर आप कर सकते हैं, तो ये भी सही रहेगा। और लिफ्ट वगैरह देखिए फ़िलहाल इस गाड़ी से अनलोडिंग हो रही है, आप देख सकते हैं। तो हम गाड़ी के इस साइड से पीछे नहीं जा सकते, लेकिन दोस्तों गाड़ी के अंदर वगैरह बैठ के मैं आपको कैबिन वगैरह दिखा दूंगा और वो साइड से भी हम देखेंगे गाड़ी किस प्रकार है। तो जैसे इस तरह से गाड़ियाँ होती है दोस्तों, जहाँ पर इस तरह से ट्रांसपोर्टेशन किया जाता है, तो साइड से भी गाड़ी से सामान अनलोड करने के लिए भी यहाँ पर प्रोविज़न दिया रहता है। तो इसलिए दोस्तों आप देख सकते हैं साइड से भी कर रहे हैं। और गाड़ी की जो लिफ्ट है वो भी हम खोल सकते हैं दोस्तों। जब यहाँ पर इसमें रेती वगैरह डाली जाएगी तो लिफ्ट खोल के ही हमें उठानी पड़ेगी, तो ये भी प्रोविज़न होता है। और ये जो कैबिन होता है दोस्तों, ये टिल्टेबल कैबिन होता है। और यहाँ पर रहता है गाड़ी का फिल्टर, आप देख सकते हैं किस प्रकार होता है। तो गैप बहुत ही है, ज़्यादा है। टाटा की वन सिक्स वन थ्री में भी दोस्तों यहाँ पर ही एयर फिल्टर होता है, पर दोस्तों लिफ्ट और कैबिन के बीच में थोड़ी सी जगह होती है। और ये लीवर से आप दोस्तों कैबिन टिल्ट कर सकते हैं जब आपको कुछ काम वगैरह करना हो इंजन का वगैरह, तो आप जैसे आप देखते हो ज़्यादातर eicher की गाड़ियाँ, उसी तरह से आप इस गाड़ी में भी कैबिन टिल्ट कर सकते हो। तो यहाँ पर प्रोविज़न है। और ये रहा एयर फिल्टर, आप इसको खोल के क्लीन कर सकते हैं दोस्तों। और जैसे कि मुझे दोस्तों ड्राइवर ने बोला, वो महीने में दो बार तो यहाँ पर फिल्टर वगैरह निकाल कर पूरी तरह से क्लीन कर लेते हैं, क्योंकि गाड़ी दोस्तों ज़्यादा चलती है माइनिंग एरिया में वगैरह, तो बहुत सारी डस्ट इसमें फंसी रहती है, तो इसको क्लीन करना ज़रूरी है। और दोस्तों यहाँ से भी आप देख सकते हैं इंजन। और बात करें इसके चेसी की, तो दोस्तों चेसी बहुत ही सही है, बहुत ही स्ट्रॉन्ग है। और बैटरी वगैरह आप देख सकते हैं इधर दोस्तों बैटरी है, उसके आगे ही दोस्तों स्पेयर व्हील है। दोस्तों इस गाड़ी का भी स्पेयर व्हील आपको वही तरह से लगाना है जैसे आप टाटा वन सिक्स वन थ्री का लगाते हैं। तो टाटा वन सिक्स वन थ्री का स्पेयर व्हील किस तरह से फिक्स करते हो दोस्तों, इसके ऊपर मेरा अलग सा व्लॉग है जिसकी मैं लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो वो भी आप बाद में चेक कर सकते हैं। सेम मैकेनिज्म है दोस्तों, कुछ भी डिफरेंस नहीं है, आप वैसे ही लगा सकते हैं। और यहाँ पर आप देख सकते हैं मडगार्ड वगैरह है इसको, और ये भी अच्छा है। और टायर्स वगैरह देखिए तो ये पूरा फाइबर है, जैसे मैंने आपको बताया था दोस्तों, पूरा फाइबर है। आप इसको हाथ लगा कर ही दोस्तों आपको फील आता है। और यहाँ पर भी आपको रेडियम की स्ट्रिप मिलेगी, Terra 16 HDR का क्रोम में बैजिंग भी मिलेगा। eicher की आपको भी लोगो मिले, आप देख सकते हो दोस्तों, यहाँ पर आपको लोगो भी मिलते हैं eicher की इस तरह से।
देखिए ब्लैक में पूरी मिलती है, एक स्टिकर वर्क जैसा दिखता है ये। और लिफ्ट के बीच में जैसे मैंने आपको बोला बहुत ही गैप है। तो इस गाड़ी में दोस्तों हम अंदर भी जाके देखेंगे क्या कुछ है कैबिन में वगैरह, क्योंकि टाटा की गाड़ी है तो आपने बहुत सारे व्लॉग्स में मेरे देखी होंगी, लेकिन eicher की गाड़ी हमने ज़्यादा नहीं देखी है दोस्तों। और रिसेंटली मैंने जो Eicher Pro 2049 के ऊपर दोस्तों व्लॉग बनाया था, वो रिसेंट गाड़ी है दोस्तों, बहुत ही नई बी एस सिक्स वाली गाड़ी है, लेकिन ये गाड़ी दोस्तों बी एस थ्री वाली पहली के। तो जो जो Pro 2049 में फीचर्स मिलेंगे वो सभी फीचर्स इस गाड़ी में नहीं रहेंगे। फिर भी हम देखेंगे इस गाड़ी में आपको क्या फीचर्स मिलते हैं। तो अभी गाड़ी के अंदर जाएंगे और कैबिन में आपको दिखा दूंगा एग्जैक्टली क्या कुछ मिलता है। तो इस तरह से आपको दरवाज़ा खुलना है गाड़ी का, और दरवाज़ा खुलने के बाद आप देख सकते हो यहाँ पर क्या कुछ है। तो यहाँ पर ग्रे कलर में आपको इंटीरियर मिलता है दोस्तों, डोर आर्मरेस्ट वगैरह आप देखिए। मैन्युअली आपको दोस्तों गाड़ी का मिरर ऊपर नीचे करना पड़ेगा। यहाँ पर कुछ गाड़ियों में अगर आपके जैसे पावर विंडो वगैरह होता है वैसा इस गाड़ियों में कुछ नहीं रहता दोस्तों। ये ट्रांसपोर्टेशन के लिए गुड्स कैरियर व्हीकल्स है। तो डोर हैंडल वगैरह आप देखिए अंदर से किस प्रकार है। और इसका लॉकिंग दोस्तों जैसे पहले वाली ऑल्टो 800 या फिर ऑल्टो में वगैरह होता था उसी तरह का है। यहाँ पर कुछ टेक्सचर वर्क आपको देखने को मिलता है, देखिए रफ स्ट्रक्चर है। तो सीट वगैरह देखिए, तो यहाँ पर एडजस्टमेंट है आपको, तो सीट वगैरह एडजस्ट कर सकते हैं। और देखिए आप गाड़ी का मैनुअल ट्रांसमिशन में दोस्तों यहाँ पर एक्सीलेटर और ब्रेक है दोस्तों, और उस साइड में दोस्तों क्लच है। तो देखिए किस तरह से है, इसको अच्छी खासी स्पेस है गाड़ी में अगर आप देखो तो। जैसे आपको Truck में इसी तरह की स्पेस रहती है दोस्तों। आप देखिए यहाँ पर एक लीवर भी है। तो गाड़ी में चढ़ के हम अंदर भी जाके देखेंगे कि इसका इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर वगैरह किस तरह से है। तो यहाँ पर दोस्तों आप इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर देख सकते हैं गाड़ी का किस प्रकार है। तो यहाँ पर आपको दोस्तों 140 स्पीड दिखेगी, पर दोस्तों इस गाड़ी में स्पीड गवर्नर लगा है जिसकी वजह से गाड़ी 80 के ऊपर नहीं भागेगी। आप पूरा अगर एक्सलेशन दोगे गाड़ी का तो भी मैक्सिमम ये गाड़ी 80 तक ही जाएगी। तो गुड्स कैरियर में इसी तरह का होता है दोस्तों। तो 140 है दोस्तों, फिर भी कोई सवाल ही नहीं, इतने तक नहीं जाएगी। तो यहाँ पर आपको eicher की लोगो भी मिलेगी, आप देख सकते हैं। और यहाँ पर आपको इंजन की कितनी हीटिंग हुई है वो भी पता चलेगी। यहाँ पर आप देख सकते हैं टर्न लाइट इंडिकेटर्स, डिपर वगैरह आपको स्विचेस मिल जाएंगे, लाइट्स शो होगी। और यहाँ पर फील्ड दिखेगा गाड़ी का। और गाड़ी में जो एयर प्रेशर जो इंपॉर्टेंट होता है दोस्तों, जो मेजर करना पड़ता है आपको, मेंटेन करना पड़ता है, वो आपको दिखेगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं 0 से 10 ये साइड का और ये साइड का। तो दोस्तों ये 6 हुआ तो सफिशिएंट है, 6 होने के बाद आप गाड़ी आगे ले जा सकते हैं। तो टाटा की 1613 में भी इसी तरह का होता है। तो यहाँ पर आपको ये भी मिल जाएगा। तो यहाँ पर कुछ लाइट्स मिलेंगी आपको, पार्किंग वगैरह, ऑयल वगैरह, बैटरी के आप देख सकते हैं, जैसे आपको अपनी कार्स में भी मिलती है। तो इस तरह का सिंपल वाला आपको इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिल जाता है। ऑल्सो दोस्तों आपको ये रिजेंबल लगेगा, मतलब जो आपका eicher की जो बसेस रहती है, आप कदम्बा वगैरह देखो तो उसी में आपको सेम टाइप का मिलता है। यहाँ पर आप हॉर्न देख सकते हैं दोस्तों। तो स्टेयरिंग वगैरह आप देखिए, इसको एक तरह का कवर डाला गया है। ज़्यादातर हैवी गाड़ियों में हम इसी तरह का कवर देखते हैं। और यहाँ पर आपको लाइट्स के कंट्रोल मिलेंगे, आप देख सकते हैं। इस तरह से आप सब हेडलाइट के कंट्रोल से यहाँ पर से एडजस्ट कर सकते हैं। और ये साइड में आपको दोस्तों गाड़ी के वाइपर के कंट्रोल्स मिलेंगे। और यहाँ पर आपको टर्न लाइट इंडिकेटर्स में जो हजर ट्रायंगल का दोस्तों जो एप्लीकेशन होता है वो भी आपको इधर ही मिलेगा। तो ये देखिए दोस्तों गाड़ी का एक्सलेशन देने के लिए एक्सलेटर, ये रहा ब्रेक और ये रहा क्लच। तो इस तरह से तीनों है गाड़ी में। और यहाँ पर भी आपको एक लाइट वाला स्विच मिल जाता है, आप देख सकते हैं स्टेयरिंग पर।
तो ये भी अच्छा है। और ये ग्रिप देखिए दोस्तों, और यहाँ पर आपको एक वेंट मिल जाता है। ब्लोअर है गाड़ी में, एसी नहीं है, पर आप ब्लोअर की भी हवा ले सकते हैं, तो ये भी सही है दोस्तों। एसी तो आप एक्सपेक्ट नहीं कर सकते इस गाड़ी में, लेकिन ब्लोअर की हवा तो आपके नसीब में होगी इस गाड़ी में श्योरली। और डैशबोर्ड में दोस्तों आपको दो ड्रॉवर्स मिलेंगे, इस तरह से आप देख सकते हैं। एक है वो डायरेक्टली ओपन होता है, मतलब लॉकिंग वगैरह कुछ नहीं है इसको। और जो सेकंड वाला है, लास्ट वाला है, इसमें दोस्तों लॉकिंग रहते हैं, तो इंपॉर्टेंट कुछ सामान हो तो आप इधर रख सकते हैं। जैक आप देख सकते हैं। और बात करें गियर की तो आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको फाइव स्पीड ट्रांसमिशन मिलता है दोस्तों। तो देखिए रिवर्स वगैरह जो है फर्स्ट के ऊपर आपको रिवर्स मिलता है। तो ये गाड़ी में दोस्तों सिर्फ पाँच गियर है। और यहाँ पर देख सकते हैं ये जो लीवर है दोस्तों, इससे आप गाड़ी की जो लिफ्ट है वो ऊपर नीचे कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपको देखिए दोस्तों ये सनवाइज़र भी मिलता है इस तरह से, तो धूप हो तो आप इसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपको लाइट मिलेगी दोस्तों। और ये साइड में आप देख सकते हैं तो कैबिन में आपको ग्रैब हैंडल भी मिलेगा, और ये साइड में आपको ग्रैब हैंडल नहीं मिलेगा, क्योंकि दोस्तों कौन सी भी गाड़ी हो या हैवी व्हीकल हो, ड्राइवर साइड में कभी भी ग्रैब हैंडल नहीं होता, तो साइड में होता है जैसे इस गाड़ी में है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो डिज़ाइन है दोस्तों ये बहुत ही अच्छा दिखता है। और ये देखिए इंटीरियर इस डोर का भी सेम रहेगा। और यहाँ पर बात करें सीट्स की तो दो लोग कंफर्टेबल यहाँ पर बैठ सकते हैं दोस्तों, बहुत अच्छी जगह है, आप देख सकते हैं, बड़ी भी है जगह, स्पेसियस है, जैसे टाटा में होता है उसी तरह से। और एडजस्टेबल वगैरह हेडरेस्ट वगैरह कुछ आपको यहाँ पर नहीं मिलेगा। और यहाँ पर आप देखिए ये आप इस तरह से खोल सकते हो ताकि जब गाड़ी में कुछ लोड अनलोड हो रहा है तो आप देख सकते हैं। तो अभी तो गाड़ी भरी हुई है तो इधर से हम नहीं देख सकते, फिर भी जब गाड़ी में मिट्टी वगैरह रहेगी तो आप देख सकते हैं बाद में जब ख़त्म होगा, मतलब पूरी लोड अनलोड हो गए नहीं वो आप इधर से देख सकते हैं। तो यहाँ पर भी ये मटेरियल अच्छा यूज किया गया है दोस्तों, क्योंकि पूरा पत्रे का होता है ये। और यहाँ पर गाड़ी में स्पीकर भी डाला गया है, तो गाड़ी चलाते समय कुछ म्यूजिक वगैरह सुन सकते हैं, तो ये भी अच्छा है। तो यहाँ पर डाला गया उन्होंने म्यूजिक प्लेयर। और दोस्तों गाड़ी की मैं इस चाबी आपको दिखा देता हूँ दोस्तों, तो चाबी देखकर आप मुझे कमेंट्स में बता सकते हैं दोस्तों आपको किस तरह की चाबी लग रही है। बेसिकली ये दोस्तों देखने के बाद मुझे किसी कार की भी चाबी नहीं लगती, ये किसी मोटरसाइकिल की टू व्हीलर की चाबी लगती है दोस्तों, क्योंकि हमारी जो कार्स होती है उनमें भी जो कीज़ की साइज़ होती है दोस्तों वो थोड़ी सी बड़ी होती है, फिर भी सही है दोस्तों। यहाँ पर आप देख सकते हैं किस तरह की चाबी है, तो बहुत ही लाइट है और सिंपल है। कोई भी दूर से देखेगा तो इसे बोलेगा दोस्तों कि कोई बाइक की चाबी है। तो एक साइड में eicher लिखा हुआ होता है दोस्तों, और एक साइड में eicher का लोगो भी होता है। तो यहाँ पर भी हैंडल होता है दोस्तों, जब आप कैबिन में चढ़ते हो तो यहाँ पर पकड़ के आप चढ़ सकते हैं। तो दोनों साइड में होता है दोस्तों, क्योंकि ये गाड़ी की हाइट ऊपर है और ये Truck है बेसिकली, तो यहाँ पर हैंडल, ग्रैब हैंडल वगैरह सभी जगह से जहाँ पर देना जरूरी है वहाँ पर दिया रहता है इस गाड़ी में। तो यहाँ से आप देख सकते हैं दोस्तों ये रियर व्यू मिरर जो है साइड वाला बहुत ही वाइड व्यू प्रोवाइड करता है। अभी आप देख सकते हैं गाड़ी की अनलोडिंग हो रही है और इधर कैबिन में बैठ के मैं इधर से इजीली देख सकता हूँ दोस्तों।
और देखिए कंफर्टेबल और बड़े साइज़ का है, टाटा में वगैरह होता है उसका। और अगर आप कैबिन की एज और ये लिफ्ट की एज देखो तो दोस्तों लिफ्ट थोड़ी सी बाहर रहती है इस गाड़ी की, मतलब कैबिन की जो लेंथ है वो भी, कैबिन का भी सही है दोस्तों स्ट्रक्चर, फिर भी जो फेंडर होता है गाड़ी का वो थोड़ा कैबिन के बाहर रहता है, तो फेंडर की और लिफ्ट की हाइट सेम रहती है। तो अभी बात करेंगे गाड़ी के ग्राउंड क्लियरेंस की, तो यहाँ पर आपको 252 mm का ग्राउंड क्लियरेंस मिलता है। ग्रेडेबिलिटी आपको 27% मिलती है। ग्रॉस व्हीकल वेट है दोस्तों 16,200 केजी यानी 16.2 टन। व्हील बेस है गाड़ी का 3485 mm। ओवरऑल लेंथ है गाड़ी की 6225 mm। ओवरऑल विड्थ है गाड़ी की 3460 mm। ओवरऑल हाइट है गाड़ी की 3180 mm। और बात करें यहाँ पर गाड़ी के सस्पेंशन की दोस्तों, तो फ्रंट में आपको semi elliptical laminated leaf spring with hydraulic double acting telescopic shock absorber इस तरह का मिल जाता है। और रियर सस्पेंशन दोस्तों आपको semi elliptical laminated leaf spring type का मिल जाता है। तो ये था व्लॉग दोस्तों Eicher Terra 16 HDR के बारे में। तो वीडियो पसंद आया तो जरूर लाइक कीजिएगा दोस्तों और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, और मेरे चैनल पर आप मेरे बाकी के व्लॉग्स भी देख सकते हैं। So thank you for watching, stay tune. अगला वीडियो जरूर आएगा जल्दी।